देख लो guys, एक और important topic है that is jump statements, चलो, jump statements क्या होते हैं समझ लो, there are two jump statements in Java, one is break statement and other is continue statement, तो there are two jump statements in Java, एक होता है break and एक होता है continue, ठीक है, तो यह दोनो jump statement क्यों कहलाता है, because कहीं भी अगर आप break लिख देते हो, तो वहां से आपका control jump करके आगे भाग जाता है, कहीं पे अगर आप continue लिख देते हो, तो वहां पे भी आपका control जो होता है program का, वो jump करके आगे चला आता है, तो basically दोनो statements वहां पे use होंगे, जहां पे आप चाहोगे कि आपका जो control है, वो skip कर जाए या फिर jump कर जाए, ठीक है, तो अब इनका use क्या होता है, जरह आप समझ लो, जैसे मान दो for example, अगर आपने ऐसे लिखा, for int i is equal to 0, यह i is equal to 1, i less than equal to 10, and i++, तो यहां पे अगर that if i is double equal to 5, and यहां पे अगर आपने लिख दिया break, तो देखना क्या होगा यहां पे, ऐसे output questions में कई बार आता है, output questions में कई बार यह चीज़ पूछी जाती है, output के form में, तो यहां पे देखो क्या होगा, यहां पे मान लो, अगर ऐसे लिखा है, soplni, and इस तरह, तो बताओ क् कौन इसका output बता सकता है, मैं wait कर रहा हूँ, आप लोग इस code का output यहां पे बताओ क्या क्या आएगा, देखो, इसका dry run करके देखते हैं, और बहुत अच्छे समय सकते हैं, यहां पे समझाने कोशिच करूँगा आपको, तो यह देखो break का user look program, break क्या करता है, सबसे पहले क् आपका जो control होगा, वो initialization पे आएगा, then condition पे, condition अभी true है, i का value अभी 10 से कम है, ठीक है, इसके बाद program आएगा इस पे, condition अभी क्या है, i is double equal to 5, and i का value अभी कितना है, अभी तो 1 है, तो यह condition आपका अभी नहीं रन होगा पहली बार, फिर कहां पे आएगा control, sop and i पे, and सबस हो जाएगे 2, and then, आपका control फिर से आएगा condition पे, check होगा, that 2 is less than equal to 10, and control कहां पे जाएगा, फिर से, condition पे, condition में इस बार i का value 2 हो गया है, 1 हटा देता है, 2 value आ गया, तो 2 के 5 के बराबर है, नहीं है, इस बार भी condition false, क्या print होगा i का value, तो अगली line पे print हो जाएगा 2, इसी तर false, फिर से क्या print हो जाएगा यहाँ पे, 3, जब तक आपका if का condition true नहीं होता है, यहाँ पे, जब तक आपका if का condition true नहीं होता है, तब तक break नहीं run होगा, ध्यान रखना, ठीक है, फिर आते हैं फिर से यहाँ पे, इस बार i का value increment होके हो जाएगा 4, and condition check होगा, 4 is less than equal to 10, condition true, अंदर आए, इस बार i का value कितना हो गया, 4, तो क्या 4, 5 के बराबर है, नहीं है, तो 4 भी यहाँ पे, sop ln i से 4 print हो जाएगा, ठीक, इसके बाद फिर से हम उपर आएगे, फिर से इस बार आपका i का value कितना हो जाएगा, 5, फिर से condition check होगा, 5 is less than equal to 10, true है यहाँ पे, फिर अं condition true हुआ इस बार, तुरंत क्या run होगा आपका, break statement, and break statement क्या करेगा, आपके program को, या फिर आपके control को, jump करके ले आएगा बाहर, jump, या फिर control, will jump out of loop, so this is the work of break, इसके बाद कुछ print नहीं होगा, इसके बाद आपका program खतम हो जाएगा, dead end आजाएगा, मतलब आपकी जो printing होगी, उसमें क्या क्या आएगा, one, two, three, four, and जैसे फाइव आपका आया, five पे condition true हो गया यावाला, and condition जैसे ही true होगा, break आपको कहाँ ले आएगा, jump करा के बाहर ले आएगा, ठीक है, यह आपका होगा यहाँ पे, अब जरा में को एक और चीज़ बताना, अगर इस program में हम थोड़ा सा variation करें, अब मेरे को बताना कि कौन output इसका बता सकता है, मतलब जिसको भी आता है, इसका output अब बताना, यहाँ पे अगर हम एक चीज़ चेंज कर दें, वो तो break के case में हमने देख लिया, क्या output आया, अगर यहाँ पे, break की जगा पे continue लिखा होता, अगर यहाँ पे, break की जगा पे continue लिखा होता, तब बताओ क्या होता, चलो, अभी इसको explain करता हूँ, काफी लोग ने सही answer दिया है, एक और सही answer आया था, यह जै पब जी, आपका नाम मुझे नहीं पटा बद आपका नाम बड़ा अच्छा है, जै पब जी, चलो guys, अभी इसको explain कर देता हूँ कैसे होगा, यहाँ पे क्या होगा, सबसे पहले control आपका जाएगा initialization पे, आई का value 1, फिर condition पे आए, I is less than equal to 10, condition अभी सही है, 1 is less than equal to 10, कहा हैंगे, I is double equal to 5 condition पे, I का value अभी 1 है, तो 1 तो 5 के बराबर है नहीं, तो यह condition अभी नहीं रन होगा, तो क्या print हो जाएगा, 1, यहाँ पे आके 1 print हो गया, फिर इसके बाद गये, यहा value 2, यहाँ पे check हुआ, 2 is less than equal to 10, सही है condition, फिर आजाएंगे यहाँ पे वापस, इस बार I का value 2, फिर यह condition false अभी भी नहीं, तो इसके लिए होगा क्या, 1, 2, 3, 4 तक तो असानी से print हो जाएगा, फिर 4 के बाद जब यह value 5 होगा, फिर 4 के बाद जब यहाँ पे I का value 5 increment होगा, तब जब हम अंदर आएंगे, तो होगा क्या, यहाँ पे I का value 5 है, जैसे 5 हुआ I का value, तो यहाँ पे condition true, continue statement इस बार run हो गया, इस बार skip नहीं हुआ, इस बार run हो गया, तो जब continue statement रन होता है, तो continue का एक चीज़ याद रखो, that continue, continue only jumps from the current iteration, मतलब यहाँ पे क्या है, कि जो continue statement होता है, continue statement सिर्फ आपका current iteration से आपको बाहर ले के आता है, that means कि continue क्या करेगा, जैसे break क्या कर रहा था, आपको permanently loop से बाहर ले आ रहा था, ठीक है, लेकिन continue ऐसा नहीं करता है, continue के case में क्या होगा, आपका यह वाला iteration, मतलब यहाँ से तो बाहर आ गया, लेकिन वापस से कहा चले गए, इस जगह पे, तो jumps only from the current iteration, इस समय जो iteration चल ला होगा आपका loop का, वहां से बस आप बाहर आ जाओगे, और बाकी आपका सारा loop फिर से continue हो जाएगा, तो continue देखो, नाम से यह है, continue का मतलब बस यह है कि आपका वो वाला iteration नहीं रन होगा, बाकी आपका पूरा program फिर से, मतलब loop आपका फिर से आगे से रन होने लगेगा, तो होगा क्या output में देखो, output में 4 के बाद 5 के case में तो continue हो गया, जंप हो गया, तो यहाँ 5 value नहीं प्रिंट होगा, इसके बाद अगला value 6 हो जाएगा, 6 के लिए condition true, यह वाला फिर से false, तो आपका 6, 7, 8, 9, 10 पूरा पूरा यहाँ पर प्रिंट हो जाएगा, तो कहीं न कहीं बस skip क्या हो गया, जो आपका continue वाला part था वो, सो continue क्या करता है, लूप से आगे के statements को नहीं रन करता है, बिस सिर्फ उस particular एक iteration के लिए, continue statement only jumps for the one iteration of the loop, पट break statement क्या करता है, break statement completely stops the loop, break statement क्या करता है, break statement loop को एकदम ही खतम कर देता है, या उसमें से एकदम बाहर निकलाता है, ठीक है, तो यह होता है, break and continue में difference या फिर इनका use क्या होता है, यह विसके लिए output questions में बहुत बार आता है, तो इसको ध्यान से पढ़ लेना, ठीक है,